भगवान नरायन को भी अगर लच्मी प्राप्त हो रही है तो भगवान शिव की करपा से प्राप्त हो रही है तो निवेदन आप से भी है कि भगवान शंकर का इस्मरन करना दीपावली का पर्व है घर में जब शाम के समय आप लच्मी का पूजन कर रहे हो भगवान शंकर का नुमोदन कर रहे हो भग माता लच्मी को अपने घर में प्रवेश करा रहे हो तो नमस शिवाए पंचाक्छर मंतर का इस्मन करिए शिरी शिवाए नमस तुभ्यम का इस्मन करिए शिरी गणेजी महराज का इस्मन करिए और तब लच्मी की पूजन करने बेटिये और माता भाव प्रबल आना चाहिए कि मां हमने जो पूर्म में गलती करी हमने जो पुरानी गलती करी हो हो सकता है कि हम आपका सम्मान नहीं कर पाए हो हो सकता है आप हमारे दरवाजे पर आई हो हम आपका आदर न कर पाए हो पर मां आच छमा मांगते हैं एसी कृपा इसलिए आपको में पहले बिश्यू पुर्ण में कहा हिएं पंक्चाप्चर मन्त्र नमश शिवाएं बोल लेने से ऽाहरे दोषा सारी गलतिया चमण हो जाती है समाक्ट हो जाती कि माट्र पंक्चक्षा मन एpower आप अगर भगवान भूत अदिपती भगवान शंकर का इस्मन करकर पंचाक्षर मंतर का इस्मन करकर अगर आप पूजन में बेट रहें लच्मी पूजन कर रहें तो ये पक्का है अगर हमसे कुछ तुटी हो भी गई तो भगवान भोले ना तुसको चमा कर दे और माता से न आप हमारे घर से रुष्ट हो करना जाईएगा यह घर यह परिवार यह सब आपका कि वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें ताकि सभी लोग इसका लाब उठा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तू फेर